ओम शान्ती ओम शान्ती ओम शान्ती आज 8 नवंबर 2024 बाबा के महावाक्य मीठे बच्चे तुम ये राजयोग की पढ़ाई पढ़ते हो राजाई के लिए यह तुम्हारी नई पढ़ाई मीठे बच्चे तुम ये राजयोग की पढ़ाई पढ़ते हो राजाई के लिए यह तुम्हारी नई पढ़ाई प्रश्ण इस पढ़ाई में कई बच्चे चलते चलते फेल क्यों हो जाते हैं उत्तर क्योंकि इस पढ़ाई में माया के साथ बॉक्सिंग है माया की बॉक्सिंग में बुद्धी को बहुत कड़ी चोट लग जाती है चोट लगने का कारण बाप से सच्चे नहीं है सच्चे बच्चे सदा सेफ रहते हैं ओम शांती ये तो सब बच्चों को निश्चे होगा कि हम आत्माओं को परमात्मा बाप पढ़ाते हैं पांच हजार वर्स बाद एक ही बार बेहद का बाप आकर बेहद के बच्चों को पढ़ाते हैं कोई नया आदमी ये बातें सुने तो समझ न सके रुहानी बाप रुहानी बच्चे क्या होते हैं ये भी समझ नहीं सकेंगे तुम बच्चे जानते हो हम सभी ब्रदर्स हैं वह हमारा बाप भी है टीचर भी है सुप्रीम गुरू भी है तुम बच्चों को ये जरूर आटोमेटिकली याद रहेगा यहां बैठे समझते होंगे सभी आत्माओं का एक ही रुहानी बाप है सभी आत्माओं उसको ही याद करती है कोई भी धर्म का हो सभी मनुष्य मात्र याद जरूर करते हैं बाप ने समझाया है आत्मा तो सब में है न अब बाप कहते हैं देह के सब धर्म छोड़ अपने को आत्मा समझो अभी तुम आत्मा यहां पार्ट बजा रही हो कैसा पार्ट बजाती हो वे भी समझाया गया है बच्चे भी नंबर वार पुरसार तरुसार ही समझते हैं तुम राज योगी हो ना पढ़ने वाले सब योगी ही होते हैं पढ़ाने वाले टीचर के साथ योग जरूर रखना पड़ता है एम अबजेक्ट का भी मालूम रहता है इस पढ़ाई से हम फलाना बनेंगे ये पढ़ाई तो एक ही है इनको कहा जाता है राजाओं का राजा बनने की पढ़ाई राजयोग है ना राजाई प्राप्त करने के लिए बाप से योग और कोई मनुष्य राजयोग कभी सिखला न सके तुमको कोई मनुष्य नहीं सिखलाते हैं पर मात्मा तुम आत्माओं को सिखलाते हैं तुम फिर औरों को सिखलाते हो तुम भी अपने को आत्मा समझो हम आत्माओं को बाप सिखलाते हैं यह याद ना रहने से जोहर नहीं भरता है इसलिए बहुतों की बुद्धी में नहीं बैठता है तो बाप हमेशा कहते हैं योग युक्त हो याद की यात्रा में रहकर समझाओ हम भाई भाई को सिखलाते हैं तुम भी आत्मा हो, वह सबका बाप, टीचर, गुरु है आत्मा को देखना है, भल गायन है, सैकेंड में जीवन मुक्ती परन्तो इसमें महनत बहुत है आत्म अभिमानी न बनने से तुम्हारे वज़नों में ताकत नहीं रहती है क्योंकि जिस प्रकार बाप समझाते हैं, उस रीती कोई समझाते नहीं है कोई कोई तो बहुत अच्छा समझाते हैं, कौन काटा है और कौन पूल है मालूम तो सब पढ़ता है इसकूल में बच्चे 5-6 दरजा पढ़कर फिर ट्रांसफर होते हैं अच्छे अच्छे बच्चे जब ट्रांसफर होते हैं, तो दूसरे क्लास के टीचर को भी जट मालूम पढ़ता है यह बच्चे तीखे पुरसारती हैं, इन्होंने अच्छा पढ़ा हुआ है, तब उच्च नंबर में आए है टीचर तो जरूर समझते होंगे न वह लौकट पढ़ाई, यहां तो वह बात नहीं, यह पारलोकट पढ़ाई है यहां तो ऐसे नहीं कहेंगे, यह पहले बहुत अच्छा पढ़ कर आए हैं, तब अच्छा पढ़ते हैं नहीं उस इमतहान में तो ट्रांसफर होते हैं तो टीचर समझेंगे इसने पढ़ाई में महनत की है तब आगे नमबर लिया है यहां तो है ही नई पढ़ाई जो पहले से कोई पढ़े हुए नई है नई पढ़ाई है नया पढ़ाने वाला है सब नई है नईों को पढ़ाते हैं उनमें जो अच्छी रीती पढ़ते हैं तो कहेंगे ये अच्छे पुरसारती है ये है नई दुनिया के लिए नई नौलेज और कोई पढ़ाने वाला तो है नहीं जितना जितना जो अटेंशन देते हैं उतना उच नंबर में जाते हैं कोई तो बहुत मीठे आग्याकारी होते हैं देखने से ही पता पड़ता है ये पढ़ाने वाला बहुत अच्छा है इनमें कोई अवगुण नहीं है चलन से बात करने से मालूप पड़ जाता है बाबा पूछते भी सबसे हैं ये कैसा पढ़ाते हैं इनमें कोई खामी तो नहीं है ऐसे बहुत कहते हैं कि हमारे पूछे बिगर समाचार कभी नहीं देना कोई अच्छा पढ़ाते हैं कोई शुरूर बुद्धी नहीं होते हैं माया का वार बहुत होता है ये बाप जानते हैं माया इन्हों को धोका बहुत देती है भल दस वर्स भी पढ़ाया है परन्तु माया ऐसी जवर्दस्त है दे अहंकार आया और ये फसा बाप समझाते हैं जो भी पहलवान हैं उन पर माया की चोट लगती है माया भी बलवान से बलवान होकर लड़ती है तुम समझते होंगे बाबा ने जिसमें प्रवेश किया है ये नमबर वन है फिर नमबर वार तो बहुत है ना बाबा मिसाल करके एक दोका देते हैं होते तो नमबर वार बहुत हैं जैसे देली में गीता बच्ची बहुत होश्यार है है बच्ची बड़ी मीठी बाबा हमेशा केते हैं गीता तो सची गीता है मनुश्यवे गीता पढ़ते हैं परन्तु ये नहीं समझते हैं कि भगवान ने कैसे राजयोग सिखा कर राजाओं का राजा बनाया था बरोबर सत्यूग था तो एक ही धर्म था कल की बात है बाप कहते हैं कल तुमको इतना सहुकार बना कर गया तुम पदमा पदम भागिशाली थे अब तुम क्या बन गए हो तुम फील करते हो न उन गीता सुनाने वालों से कोई को फीलिंग आती है क्या जरावी नहीं समझते उचते उच स्रीमत भगवत गीता ही काई जाती है वह तो गीता किताब बैठ पढ़ते वा सुनाते हैं बाप तो किताब नहीं पढ़ते फर्क तो है न उनकी याद की यात्रा तो है ही नहीं वह तो नीचे गिरते ही रहते हैं सर्व्यापी के ग्यान से सब देखो कैसे बन गए हैं। तुम जानते हो कल्प कल्प ऐसे ही होगा। बाप कहते हैं तुम को सिखला कर विशय सागर से पार कर देते हैं। कितना फर्क है शास्त्र पढ़ना तो भक्ती मार्ग हुआ न। बाप कहते हैं ये पढ़ने से मेरे से कोई नहीं मिलते। वह समझते हैं कोई भी तरफ जाओ पहुँचना तो सबको एक ही जगा है। कभी कहते हैं भगवान किस न किस रूप में आकर पढ़ाएंगे। जब बा बाप समझाते हैं गीता में आटे में नमक मिसल कोई रायट अक्षर है। जिसमें तुम पकड सकते हो। सत्यूग में तो कोई भी शास्त्रादी होते ही नहीं। यह है ही भक्ती मार्ग के शास्त्र। ऐसे नहीं कहेंगे कि ये अनादी हैं। शुरू से चले आते हैं। नही अनादी का अर्थ नहीं समझते। बाप समझाते हैं ये तो ड्रामा अनादी बरोबर है। तुम को बाप राजयोग सिखलाते हैं। बाप कहते हैं अभी तुम को सिखलाता हूं फिर गुम हो जाता हूं। तुम कहेंगे हमारा राज अनादी था। राज वही है सिर्फ हिंदू कहलाते हैं है तो आधी सनातन देवी देवता धर्म के न जैसे दूसरे सतो प्रधान से सतो रजो तमों में आते हैं तुम भी ऐसे उतरते हो रजों में आते हो तो अपवित्रता के कारण देवता के बदले हिंदू कहलाते हो नहीं तो हिंदू हिंदुस्तान का नाम है तुम असुल में तो देवी देवता थे न देवताएं सदे पावन होते हैं अभी तो मनुष्य पतित बन गए है तो नाम भी हिंदू रखतिया है पूछो हिंदू धर्म कब किसने रचा तो बता नहीं सकेंगे आदी सनातन देवी देवता धर्म था जिसको पैरडाइस आदी बहुत अच्छे अच्छे नाम देते हैं जो पास्ट हुआ है वह फिर रिपीट होना है इस समय तुम शुरू से लेकर अंत तक सब जानते हो जानते जाएंगे तो जीते रहेंगे कई तो मर भी जाते हैं बाप का बनते हैं तो माया की युद्ध चलती है युद्ध होने से ट्रेटर बन पड़ते हैं रावन के थे राम के बने फिर रावन राम के बच्चों पर जीत पहन अपनी तरफ ले जाता है कोई भीमार हो पड़ते हैं फिर ना वहां के रहते ना यहां के रहते ना खुशी है ना रंज बीच में पड़े रहते हैं तुम्हारे पास भी बहुत हैं जो बीच में हैं बाप का भी पूरा नहीं बनते हैं रावन का भी पूरा नहीं बनते अभी तुम हो पुरुसोतम संगम यूपर उत्तम पुरुस बनने के लिए पुरसार्थ कर रहे हो ये बड़ी समझने की बाते है बाबा पूझते हैं हाथ तो बहुत बच्चे उठाते हैं पर नतु समझा जाता है बुद्धी नहीं है बल बाबा केते हैं शुप बोलो केते तो सब हैं हम नर से नारायन बनेगे कथा ही नर से नारायन बनने की है अज्यान काल में भी सत्य नारायन की कथा सुनते है न वहां तो कोई पूछ नहीं सकते ये तो बाप ही पूछते हैं तुम क्या समझते हो इतनी हिम्मत है तुम्हें पावन भी जरूर बनना है कोई आते हैं तो पूछा जाता है इस जन्म में कोई पाप कर्म तो नहीं किये है जन्म जन्मांतर के पापी तो हो ही इस जन्म के पाप बता दो तो हलके हो जाएंगे नहीं तो दिल अंदर खाता रहेगा सच बतलाने से हलके होंगे कई बच्चे सच नहीं बताते हैं तो माया एकदम जोर से घूसा लगा देती है तुम्हारी बड़ी कड़ी बॉक्सिंग है उस बॉक्सिंग में तो शरीर को चोट लगती है इसमें बुद्धी को बहुत चोट लगती है ये बाबा भी जानते हैं ये ब्रम्मा कहते हैं, मैं बहुत जन्मो के अंत का हूँ, सबसे पावन था, अभी सबसे पतित हूँ, फिर पावन बनता हूँ, ऐसे तो नहीं कहता हूँ कि मैं अम्माहात्मा हूँ, बाप भी खातिरी देते हैं, ये सबसे जास्ती पतित है, बाप कहते हैं, मैं पराये देश पराय शरीर में आता हूँ इनके बहुत जन्मों के अंत में मैं इनमें प्रवेश करता हूँ जिसने पूरे 84 जन्म लिये हैं अब ये भी पावन बनने का पुरसार्थ करते हैं खबरदार भी बहुत रहना होता है बाप तो जानते हैं न ये बाबा का बच्चा बहुत नजदीक है ये तो बाप से जुदा कभी हो नहीं सकता खयाल भी नहीं आ सकता कि छोड़ कर जाऊं एकदम हमारे बाजू में बैठा है मेरा तो बाबा है ना मेरे घर में बैठा है बाबा जानते हैं हसी कुड़ी भी करते हैं बाबा आज हमको सनान तो कराओ, भोजन तो खिलाओ, मैं छोटा बच्चा हूँ, बहुत प्रकार से बाबा को याद करता हूँ, तुम बच्चों को समझाता हूँ, ऐसे ऐसे याद करो, बाबा आप तो बहुत मीठे हो, एकदम हमको विश्व का मालिक बना देते हो, ये बात और किसकी बुद्धी में होना सके, आप सबको रिफरेश करते रहते हैं, सब उरसार्थ तो करते हैं, परन्तू चलन भी ऐसी हो न, भूल हो जाए, तो जट लिखना चाहिए, बाबा हमसे ये भूल हो जाती है, कोई-कोई लिखते भी हैं, बाबा हमसे ये भूल हुई, माफ हमारा बच्चा बनकर फिर भूल करने से सागुणा व्रद्दि हो जाती है माया से हारते हैं तो फिर वही के वही बन जाते हैं बहुत हारते हैं ये बड़ी बॉक्सिंग है राम और रावन की लड़ाई है दिखाते भी हैं बंदर सेना ली ये सब बच्चों का खेल बना हुआ है जैसे छोटे बच्चे बेसमझ होते हैं न बाब भी कहते हैं ये तो इन्हों की पाई पैसी की बुद्धी है कहते हैं हर एक इश्वर का रूप है तो हर एक इश्वर बन क्रियेट भी करते हैं पालना करते हैं फिर विनाश भी करते हैं अब इश्वर कोई का विनाश थोड़े ही करते हैं ये तो कितनी आज्यानता है इसलिए कहा जाता है गुड़ियों की पूजा करते रहते हैं वंडर है, मनूश्यों की बुद्धी क्या हो जाती है? कितना खर्चा करते हैं? बाप उलहना देते हैं, हम तुम को इतना बड़ा बना कर गया, तुम ने क्या किया? तुम भी जानते हो, हम सो देवता थे, फिर चक्र लगाते हैं, अभी हम ब्रामण बने हैं, फिर हम सो देवता बनेंगे ये तो बुद्धी में बैठा हुआ है न, यहां बैठते हो तो बुद्धी में ये नौलेज रहनी चाहिए बाप भी नौलेज़फुल है न रहते भल शान्ती धाम में है फिर भी उनको नौलेज़फुल कहा जाता है तुम्हारी भी आत्मा में सारी नौलेज रहती है न कहते हैं इस ग्यान से तो हमारी आँख खुल गई है बाप तुमको ग्यान के चक्षू देते हैं आत्मा को स्रिष्टी के आदी मध्य अंत का पता पड़ गया है चक्र फिरता रहता है ब्रामणों को ही सुधर्शन चक्र मिलता है देवताओं को पढ़ाने वाला कोई होता नहीं उनको शिक्षा की दर्कार नहीं पढ़ना तो तुमको है जो फिर तुम देवता बनते हो अब बाब बैठ ये नई नई बातें समझाते हैं ये नई पढ़ाई पढ़कर तुम उच बनते हो फर्स्ट सो लास्ट लास्ट सो फर्स्ट ये पढ़ाई है न अभी तुम समझते हो बाबा हर कल्प आकर पतित से पावन बनाते हैं फिर ये नौलेज खलास हो जाएगी अच्छा मीठे मीठे सिकी लदे बच्चों प्रती माद पिता बाब दादा का याद प्यार और गुड मॉर्निंग रुहानी बाब की रुहानी बच्चों को नमस्ते धारना के लिए मुख्य सार पहला बहुत बहुत आग्याकारी मीठा होकर चलना है दे अहंकार में नहीं आना है बाब का बच्चा बनकर फिर कोई भी भूल नहीं करनी है माया की बॉक्सिंग में बहुत बहुत खबरदार रहना है दूसरा अपने वच्चनों वाक्यों में ताकत भरने के लिए आत्म भिमानी रहने का अभ्यास करना है स्मर्ती रहे बाब का सिखलाया हुआ हम सुना रहे हैं तो उसमें जोहर भरेगा वर्दान अविनाशी नशे में रहे रुहानी मजे और मौज का अनुभव करने वाले ब्रामण सो फरिष्टा भव अविनाशी नशे में रहे रुहानी मजे और मौज का अनुभव करने वाले ब्रामण सो फरिष्टा भव आप ब्रामण सो फरिष्टे देवताओं से भी उचे हो देवताई जीवन में बाप का ज्ञान इमर्ज नहीं होगा पर मात्म मिलन का अनुभव भी नहीं होगा इसलिए अभी सदा ये नशा रहे कि हम देवताओं से भी उच ब्रामण सो फरिष्टा है ये विनाशी नशा ही रुहानी मजे और मोज का अनुभव कराने वाला है अगर नशा सदा नहीं रहेगा तो कभी मजे में रहेंगे कभी मूझेंगे सिलोगन अपनी सेवा को भी बाप के आगे अर्पित कर दो तब कहेंगे समर्पित आत्मा अच्छा, ओम शांती, ओम शांती, ओम शांती